नमस्कार, मेरे YouTube channel core Gyan में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे कि एक पीसी मतलब वन कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में कैसे को कैसे डाटा ट्रांसफ़र करते हैं। मतलब बहुत ज़्यादा यदि साइज है, मतलब दस जी बी, पचास जी बी, सौ जी बी का डेटा है, तो आप व्हाट्सअप या कोई और मेल के थ्रू यदि ट्रांसफ़र नहीं कर पा रहे हैं तो आपको एक ट्रिक मैं आज बताने वाला हूँ जो बिल्कुल आसान है, बिल्कुल ईजी है। कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी ऑनलाइन लॉगिन कहीं पे करने की ज़रूरत नहीं है। आपको डायरेक्ट आपको यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। बट ये होना चाहिए कि एक वाईफाई से दोनों कंप्यूटर कनेक्टेड होना चाहिए। बस एक ही कंडीशन है कि एक वाईफाई नेटवर्क है उससे दोनों का कनेक्टेड होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आपका वाईफाई का डेटा यूज़ होगा, जैसे आपका जैसे एक जी बी है, दो जी बी है तो उससे डेटा यूज़ होगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको सिर्फ क्रिएट करना होता है एक्सेस, ताकि आप एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में कनेक्ट कर सकते हैं। पहले हम बात करेंगे कि यदि मान के चलो पीसी वन मतलब कंप्यूटर वन में आपका डेटा है और वही डेटा आपको कंप्यूटर टू में चाहिए, तो पहले आपको क्या करना पड़ेगा, कंप्यूटर वन पे जाना पड़ेगा। वहाँ पे जाकर के आपको कंट्रोल पैनल जो सर्च बटन है वहाँ पे सर्च करना होगा। कंट्रोल पैनल आप जैसे ही सर्च करते हैं तो इस तरह का विंडो ओपन होकर के आ जाता है, जहाँ पे आपको लिखा होता है नेटवर्क and इंटरनेट। तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने फिर से एक नया विंडो आता है जहाँ पे नेटवर्क and इंटरनेट है, view network status and task लिखा हुआ है। आपको इस पर क्लिक करना है, view network internet and network पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने यहाँ पे कंट्रोल पैनल होम दिख रहा है। आप यहाँ पे डायरेक्ट कंट्रोल पैनल पे भी जा सकते थे, लेकिन अभी आप आ चुके हैं नेटवर्क and इंटरनेट शेयरिंग में, मतलब आपको आप डेटा शेयर करने के लिए एक्सेस क्रिएट करना होगा। यहाँ पे आपको नेटवर्क and शेयरिंग सेंटर पे क्लिक कर दें। इसमें जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का विंडो ओपन होकर के दिखता है, जिसमें आपको यहाँ पे control panel, change adapter setting, change advance sharing setting, जो कि हमें यहाँ पे क्लिक करना है। ये आपका नेटवर्क जो इस नेटवर्क से कनेक्टेड है, वाईफाई नेटवर्क से, वो वाईफाई नेटवर्क का आपका डिटेल यहाँ पे दिख जाएगा। आपको चेंज एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही चेंज एडवांस्ड सेटिंग पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक विंडो ओपन हो जाता है जहाँ पे आपको चेंजेस करने हैं। तो जो भी आपके स्क्रीन पे दिख रहा है, when network discovery is on, this computer can see other network computer device and is visible to other network computer. मतलब कि ये जो कंप्यूटर आप अलाउ करो turn on network connectivity discovery का, कि आप जैसे ही मतलब कोई भी दूसरा जो कंप्यूटर कनेक्ट होगा वो दिख सकेगा, इसके लिए है। फाइल एंड प्रिंट शेयरिंग, यहाँ पे तो आपको नेटवर्क डिस्कवरी के लिए है। अब आपको फाइल एंड प्रिंट शेयरिंग में भी इसको टर्न ऑन करना होगा, क्योंकि जो भी आप फाइल इस कंप्यूटर पीसी कंप्यूटर वन की बात कर रहा हूँ जहाँ पे हम ये काम कर रहे हैं इसको, तो टर्न ऑन कंप्यूटर के वन हम यदि करेंगे तो इसका फाइल आप कहीं पे भी शेयर कर सकते हैं, इसके लिए टर्न ऑन करना होता है। फिर आप स्क्रॉल डाउन करके आएंगे तो यहाँ पे लिखा होता है पब्लिक जो फोल्डर शेयरिंग है वो आप कर सकते हैं, तो यहाँ पे भी टर्न ऑन करना है इसको। बाकी जो बॉटम में वन जो है इसको छोड़ देना है, इसको को नहीं करना है जैसे है, इसमें आपको टर्न ऑन करके रखना है। तो तीन है जहाँ पे मैंने आपको बताया था टर्न ऑन करके रखना है। इसके बाद आपको क्या करना है कि डेस्कटॉप पे चले जाना है, वहाँ पे जा कर के क्या करना है, अब एक ऐसा फोल्डर क्रिएट करना है, फोल्डर बनाना है जहाँ पे जो भी फाइल आप मतलब कोई भी ड्राइव सी है डी है, वहाँ का फाइल आप इस फोल्डर में इंटर करेंगे, स्टोर करेंगे, डालेंगे, रखेंगे, तो अब यही फोल्डर आपको दूसरे कंप्यूटर में दिखेगा। तो ये हम फोल्डर क्रिएट ऐसा कर रहे हैं जहाँ पे कोई भी डेटा हम इनपुट करते हैं, स्टोर करते हैं, सेव करते हैं, कोई भी फाइल, वीडियो, ऑडियो, टेक्स्ट कुछ भी इसमें यदि स्टोर करेंगे तो वो दूसरे कंप्यूटर में दिखेगा, ताकि हम वहाँ से फिर कॉपी करके अपने कंप्यूटर के कोई भी ड्राइवर में डाल सकते हैं। अब हमारे पास यहाँ पे क्रिएट करने के लिए तो Right क्लिक करना होगा बटन, आपको Right क्लिक करके फोल्डर पे जाना है और फोल्डर एक क्रिएट कर लेना है। जैसा कि मैंने एक फोल्डर क्रिएट कर लिया है फाइल स्टोर के नाम से। अब जैसे ही फाइल स्टोर के नाम से क्रिएट कर लिया है, अब हमें क्या करना है कि अब फाइल स्टोर के Right क्लिक करना है। फाइल स्टोर पे जा करके उस बटन पे Right क्लिक करना है, शेयर विथ लिखा हुआ है ऑप्शन, शेयर विथ कर करके हमें यहाँ पे स्पेसिफिक पीपल पे क्लिक करना है। हमने क्लिक कर दिया स्पेसिफिक पीपल पे। अब हमें क्या करना है, जैसे स्पेसिफिक पीपल पे कर दिया उसके बाद ऑप्शन आ जाता है यहाँ पे, तो आपको एवरी वन पे क्लिक करने हैं। एवरी वन पे जैसे ही क्लिक कर लेते हैं यहाँ पे, कि मतलब आप सबको ये फाइल जो फोल्डर है वो दिखना चाहिए, मतलब जिससे आप कनेक्टेड करेंगे। तो यहाँ पे आपने एवरी वन कर दिया है। अब एवरी वन पे कर, क्लिक करने के बाद आपको मतलब इससे कि जो भी वाईफाई नेटवर्क कनेक्टेड रहेगा, मतलब उस नेटवर्क से कोई भी नेटवर्क कनेक्टेड होगा, कोई भी कंप्यूटर कनेक्टेड होगा, तो आप उसका एक्सेस देख सकते हैं। बस एक कोड डालना है वही। तो आप यहाँ पे एवरीवन कर दें, उसके बाद शेयर ऑप्शन पे क्लिक कर दें। जैसे ही शेयर ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने यहाँ पे ऑप्शन आता है, वहाँ पे शेयर शेयर्ड हो जाता है। अब आपको जैसे ही ऐड हो जाता है एवरीवन पे क्लिक करके Right क्लिक करना है बटन पे, रीड और राइट दोनों, मतलब आप देख सकते हैं, उसमें स्टोर भी कर सकते हैं Information. मान के चलो सेकेंड लैपटॉप में भी कुछ डेटा है, आप फर्स्ट लैपटॉप में शेयर करना चाह रहे हैं तो सेकेंड लैपटॉप में आप फोल्डर ओपन करें यही फाइल शेयरिंग का, और उसके बाद उसमें जा कर के सेव कर दें, मतलब स्टोर कर दें। फिर वो लैपटॉप वन से, मतलब पीसी वन से आप देख सकते हैं, कंप्यूटर वन से देख सकते हैं।
अब यहाँ रीड राइट का एक्सेस हमने दे दिया है, शेयर पे क्लिक कर दें। अब अब हमें क्या करना है कि फिर से अब आपको वही पी सी वन में ही अभी आपको ये करना है कि फाइल से जो आप राइट क्लिक करेंगे तो प्रॉपर्टीज ऑप्शन आता है, प्रॉपर्टीज़ पे आप चले जाएं। अब आपको करना है कि आपने फाइल शेयरिंग का एक्सेस दे दिया है, अब आपको क्या करना है, प्रॉपर्टीज़ पे आना है। प्रॉपर्टीज़ पे आते ही आपके पास ये इस तरह का ऑप्शन दिखेगा जिसमें शेयरिंग पे क्लिक करना है। शेयरिंग पे क्लिक करेंगे तो ये आपको एड्रेस है, नेटवर्क पाथ है, ये आपको दिख गया। अब आपको इसे कॉपी कर लेना है। कॉपी करके आप चाहे तो कैसे भी आप भेज सकते हैं लैपटॉप टू में। ये एड्रेस आपको लैपटॉप टू में होना चाहिए, जैसे कि मेल के थ्रू व्हाट्सएप पे आप शेयर करके रखो, मतलब एक तरह से आपके पास ये डिटेल होना चाहिए। इसको कॉपी करके आप अपने व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं, पीसी टू में व्हाट्सएप कनेक्ट करके उस पर भेज सकते हैं, या मेल ओपन कर ले पीसी टू लैपटॉप टू में, कंप्यूटर टू में, किसी में भी उस पर जिसमें भेजना है उसमें मेल ओपन कर लें और इस मेल को उसी मेल में भेज दें। तो एटलीस्ट ये एड्रेस होना चाहिए आपको, वहाँ पे रिसीव्ड होना चाहिए आपके दूसरे लैपटॉप में। अब जब हम दूसरे लैपटॉप पे जाएंगे तो वहाँ पे स्टार्ट बटन पे जा कर के आर यू एन रन लिखना है। जैसे लिखेंगे इस तरह का विंडोज़ ओपन हो जाता है। अब हमने जो कॉपी किया था ये लैपटॉप टू में कर रहे हैं फ्रेंड, याद रहे हमने लैपटॉप वन तक यहाँ तक किया था, जो हमने एड्रेस देख लिया, कॉपी कर लिया अभी से। अब लैपटॉप टू में जाकर के रन पे क्लिक करना है। हमें जैसे रन पे स्टार्ट बटन पे जाकर रन लिखना है और रन पे जैसे ही आएगा उस पर इंटर दबा दें, क्लिक कर दें, तो ये पेज ओपन हो जाएगा इस तरह का। अब जैसे ओपन हो जाता है तो यहाँ पे आता है कि कोई जो फोल्डर या जो एक्सेस करना वो कॉपी करें यहाँ पे या इंटर करें। तो हमें जो हमने जो कॉपी किया था अभी वही एड्रेस यहाँ पे पेस्ट कर देना है। पेस्ट करके ओके बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने ये फोल्डर ओपन हो जाता है। अब पीसी वन कंप्यूटर वन में जो भी डेटा है, मतलब आप उस फोल्डर जो बनाए हो अपने डेस्कटॉप पे, जो भी डेटा उस फोल्डर में डालोगे यहाँ पे पीसी टू कंप्यूटर टू में आपको दिखना चालू हो जाएगा। आप इसको कॉपी करके अपने सहूलियत के अनुसार ड्राइव जो है, डी ड्राइव, सी ड्राइव जो भी हो, उसमें आप रख सकते हैं, चाहे कितना भी जीबी का हो, कोई भी हो। तो आपके लिए मैंने ये कंपाइल वीडियो बनाया था ताकि आप एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर में data, file, video, audio, picture, हर तरह का डेटा आप चाहे तो अनलिमिटेड, कोई भी इसमें कोई लिमिटेड नहीं कि पाँच जी बी, बीस जी बी, पचास जी बी तक कर सकते हैं, अनलिमिटेड डेटा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, इस तरह का वीडियो अपने फैमिली फ्रेंड में भी ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching this video. Video देखने के लिए धन्यवाद।